नमस्कार, sbt news में आपका स्वागत है। पेश है चौबीस जनवरी मंगलवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। दिल्ली एयरपोर्ट पर करोड़ों रुपए कैश बरामद। इसी सत्र में गहलोत सरकार लाएगी दो विधेयक। पैरोल पर आए राम रहीम ने तलवार से केक काटा। बॉलीवुड अभिनेत्री जयप्रदा ने होनहारों को सौंपी स्कूटी की चाबियां। और मोरबी ब्रिज हादसा, कोर्ट ने जारी किया ठेकेदार के खिलाफ अरेस्ट वारंट। और अब खबरें विस्तार से। हवाई अड्डे पर कार्गो की स्क्रीनिंग के दौरान कोच्चि जाने वाले तीन बक्सों से करोड़ों रुपए की कैश बरामद किए गए हैं। दिल्ली पुलिस के मुताबिक इसके बाद सदर बाजार में एक कुरियर कंपनी के ऑफिस पर छापा मारा गया। उसके दो कर्मचारियों को हिरासत में लिया गया है। नाथद्वारा और सांवलिया सेठ मंदिर बोर्ड में पहली बार मूक बधिर और कुष्ठ रोग से पीड़ितों को भी एंट्री मिलेगी। इसके लिए राज्य सरकार इसी बजट सत्र में दो बिल लाएगी। विधानसभा में सोमवार को राज्यपाल कलराज मिश्र के अभिभाषण में इसका जिक्र किया गया है। देवस्थान विभाग के संयुक्त सचिव अजय सिंह राठौड़ ने बताया कि नाथद्वारा मंदिर संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस और श्री सांवलिया जी मंदिर संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस लाया जाएगा। इनमें दोनों मंदिरों के बोर्ड में मूक बधिर या कुष्ठ रोग से पीड़ित की अपात्रता वाला पैरा हटाया जाएगा। हरियाणा के सिरसा स्थित डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख राम रहीम ने पैरोल पर बाहर आते ही सुर्खियां बटोरनी शुरू कर दी है। डेरे के दूसरे संत शाह सतनाम के जन्मदिन पर राम रहीम ने उत्तर प्रदेश के बागपत स्थित बरनावा डेरे में तलवार से केक काटा। शाह सतनाम के जन्मदिन पर वो पांच साल बाद बाहर आया था, जिसके बाद उसने पांच केक काटे। इसके बाद उसका ऑनलाइन सत्संग फिर शुरू हो गया है। इसमें आशीर्वाद के लिए हरियाणा भाजपा के नेताओं की कतार लगनी शुरू हो गई है। टोंक में सरोली मोड़ स्थित शिव पब्लिक शिक्षा समिति की ओर से सोमवार को धुआं कला धाम में धन्ना भगत पीठाधीश्वर बजरंग देवाचार्य महाराज के सानिध्य में प्रतिभा सम्मान समारोह व शिव छात्रावास भवन लोकार्पण हुआ। साथ ही प्रतिभा सम्मान में सम्मानित होने वाले छात्र छात्राओं के साथ भव्य जुलूस का आयोजन किया गया। जुलूस दूंजा माता तक ले जाया गया। इसमें मशहूर अभिनेत्री व सांसद रही जयाप्रदा मुख्य आकर्षण का केंद्र रही। स्कूल निदेशक ने स्कूल के किसी भी छात्र के बोर्ड परीक्षा में स्टेट टॉप करने पर कार देने की घोषणा की। गुजरात मोरबी ब्रिज हादसा मामले में कोर्ट ने ओरेवा ग्रुप के जयसुख पटेल के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया है। जयसुख के पास ब्रिज के रिनोवेशन का ठेका था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एडवोकेट संजय वोरा ने बताया कि पिछले सत्तर दिन से उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। अभी लुकआउट नोटिस जारी नहीं हुआ है। आम आदमी पार्टी ने केंद्र सरकार के वन नेशन वन इलेक्शन के प्रस्ताव का विरोध जताया है। पार्टी ने इसे गैर संवैधानिक और भारतीय लोकतंत्र के लिए खतरा बताया है। आप नेता आतिशी ने प्रस्ताव का पुरजोर विरोध करते हुए लॉ कमीशन को बारह पेज में अपनी राय रखी है। भाजपा ने पहली बार दो हज़ार सत्रह में वन नेशन वन इलेक्शन का प्रस्ताव देश के सामने रखा था। दिसंबर दो हज़ार बाईस में लॉ कमीशन ने सभी राजनीतिक दलों को अपनी रिपोर्ट भेजकर इस पर उनकी राय मांगी थी।
बढ़ते हुए यात्री भार को देखते हुए सीकर के रास्ते मुंबई हिसार के बीच और इंदौर bikaner के बीच चलने वाली ट्रेन में अतिरिक्त डिब्बे लगाए गए हैं। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण ने बताया कि गाड़ी संख्या एक दो दो तीन नौ एक दो दो चार शून्य मुंबई सेंट्रल हिसार मुंबई सेंट्रल दुरंतो में मुंबई सेंट्रल से पाँच फरवरी से तथा हिसार से सात फरवरी से एक सेकंड ए सी डिब्बे की स्थायी बढ़ोतरी की जा रही है। वहीं गाड़ी संख्या एक नौ तीन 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 एक नौ तीन तीन चार इंदौर bikaner इंदौर ट्रेन में इंदौर से चार फरवरी से एवं bikaner से पाँच फरवरी से एक थर्ड ए सी और एक सेकंड स्लीपर डिब्बों की स्थायी बढ़ोतरी की जा रही है। इस साल विधानसभा चुनाव में रिपीट होने के साथ ही कांग्रेस के लिए लोकसभा चुनाव में लगातार दो बार सुपड़ा साफ की स्थिति को खत्म करना बड़ी चुनौती बनी हुई है। कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव की रणनीति के पहले चरण में दलित आदिवासी सीटों पर फोकस किया है। इसके तहत राजस्थान की सात, मध्य प्रदेश की दस और छत्तीसगढ़ की चार सीटों को लीडरशिप डेवलपमेंट मिशन में शामिल किया गया है। कांग्रेस नेतृत्व ने पिछले दो लोकसभा चुनाव में खराब प्रदर्शन को देखते हुए दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनावों में हारने वाली एक सौ इक्कीस सीटों में से पहले चरण में पचास आरक्षित सीटों को चुना है। यूथ कांग्रेस राजस्थान के चुनाव के लिए अंतिम लिस्ट तैयार हो गई है। यूथ कांग्रेस के चुनाव के लिए बाईस जनवरी तक नामांकनों पर अंतिम निर्णय लिया जाना था। इसके बाद अब राजस्थान में यूथ कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष के लिए सोलह दावेदार रह गए हैं। इन सोलह दावेदारों में से यूथ कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष और उनकी पूरी कार्यकारिणी तय होगी। प्रदेशाध्यक्ष के लिए उनतीस लोगों ने नामांकन भरे थे। इनमें से इन सोलह दावेदारों को फाइनल किया गया है। इस बार मेंबरशिप ही वोटिंग है। राजस्थान सरकार के सहयोग से जयपुर में I I M Udaipur experimental lab स्थापित करेगा। डेढ़ करोड़ रुपए से तैयार होने वाली लैब देश की पहली ऐसी लैब होगी जहां विशेषज्ञ मानव मस्तिष्क और शारीरिक क्रिया विज्ञान से संबंधित अध्ययन करेंगे। इसका उद्देश्य लोगों की सोच का पता लगाकर सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं को धरातल पर लाना है। डायरेक्टर प्रोफेसर अशोक बनर्जी बताते हैं कि राजस्थान सरकार समस्या के समाधान के लिए ये एक्सपेरिमेंटल लैब स्थापित करवा रही है ताकि संबंधित योजनाएं लागू होने के बाद फेल नहीं हो। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को उनकी पत्नी हसीन जहां को हर महीने गुजारा भत्ता देना होगा। कोलकाता के लोअर कोर्ट ने सोमवार को यह आदेश सुनाया। ये राशि एक लाख तीस हजार रुपये होगी। इसमें पचास हजार रुपये हसीन जहां को और अस्सी हजार रुपये उनकी बेटी के खर्चे के शामिल हैं। दोनों दो हजार अठारह से अलग अलग रह रहे हैं और तलाक का केस चल रहा है। दिल्ली पुलिस ने स्पाइस जेट की फ्लाइट में क्रू मेंबर से बदसलूकी करने वाले अबसार आलम को अरेस्ट कर लिया है। आरोपी दिल्ली के जामिया नगर का रहने वाला है और अपने परिवार के साथ हैदराबाद जा रहा था। आलम पर बोर्डिंग के दौरान एयर होस्टेस से छेड़खानी करने के आरोप हैं। सोमवार को घटना का एक वीडियो भी सामने आया था जिसमें आरोपी एयर होस्टेस पर चिल्लाता हुआ नजर आ रहा था।
जयपुर में एन एच ए आई जल्द सत्तर मीटर चौड़ी रिंग रोड के लिए जमीन अवाप्ति शुरू करने जा रहा है। इसके लिए उन्होंने राज्य सरकार को जमीनों की सूची भेजी है। खास बात यह है कि पहले रोड के दोनों ओर बचे एक सौ पैंतालीस एक सौ पैंतालीस मीटर जमीन पर जयपुर विकास प्राधिकरण को डेवलपमेंट करना था, लेकिन हाल ही में हुई मीटिंग में तय किया गया है कि इस सीमा को केवल मार्किंग कर छोड़ दिया जाएगा। इससे रिंग रोड के बाद जमीनों की खरीद फरोख्त के साथ डेवलपमेंट के सपने संजो रहे लोगों को झटका लगा है। एस एम एस जयपुर, अजमेर, जोधपुर, उदयपुर, bikaner व कोटा मेडिकल कॉलेज से जुड़े अस्पतालों में दिल की बीमारी से संबंधित मरीजों की जांच और उपकरणों की मॉनिटरिंग करने वाले कार्डियक इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन नहीं होने से मरीजों की जान संकट में है। इन अस्पतालों में हार्ट अटैक मरीजों की जिंदगी के साथ खिलवाड़ हो रहा है। ये काम अन्य स्टाफ करता है। विशेषज्ञ नहीं होने से मरीजों की जान पर बन सकती है। जेएलएन मेडिकल कॉलेज अजमेर में दो हज़ार पाँच से दो साल का कार्डियक इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन का कोर्स संचालित है। अब तक दो सौ से ज्यादा छात्र कोर्स करके निकल चुके हैं। पश्चिम बंगाल के उत्तर चौबीस परगना में बी एस एफ ने कार्रवाई करते हुए करोड़ों रुपए के सोने के आठ बिस्किट के साथ एक तस्कर को गिरफ्तार किया है। जब्त सोने के बिस्किट का वजन नौ सौ तैंतीस ग्राम है और इसकी कीमत पांच करोड़ रुपए से अधिक है। ये कार्यवाही साउथ बंगाल फ्रंटियर के तहत एक सौ बारहवीं बटालियन तराली आउटपोस्ट के जवानों ने की है। तस्कर की पहचान बबलू मोल्ला के रूप में हुई है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।